Hello hello and welcome everyone, welcome to the channel. क्या हाल है आप लोगों की? सुपर डुपर मौज मस्ती चल रही है कि नहीं? सबसे पहले तो ये बता दो, आज हम इसी मौज मस्ती के साथ करने वाले हैं एकदम नया नवेला क्वेश्चन जिसका नाम है क्वेश्चन नंबर थ्री, और यहाँ पे होता है मैच द फॉलोइंग। तो यहाँ पे फैक्टर और मल्टीपल का कंबाइंड कॉन्सेप्ट लग रहा होगा। क्या मैंने बोला? फैक्टर और मल्टीपल का कंबाइंड कॉन्सेप्ट। अब यहाँ पे आपको पता होना चाहिए फैक्टर्स क्या होते हैं और मल्टीपल्स क्या होते हैं, जो कि मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ लास्ट कुछ वीडियोज में। तो फैक्टर्स क्या होते हैं, सबसे पहले तो मल्टीपल समझ लो। मल्टीपल क्या होता है, किसी भी एक नंबर है, आपको टू है, उसको अगर आप किसी नंबर के साथ मल्टीप्लाई करते हो, मे बी वन के साथ, मे बी टू के साथ, मे बी थ्री के साथ, तब जो नंबर आता है उस नंबर को कहते हैं मल्टीपल। जैसे टू का वन टू होता है तो ये मल्टीपल है। अगर इसको टू से करते हैं तो फोर आ जाता, तो फोर भी मल्टीपल है। और ये अब फोर को मल्टीप्लाई करने के लिए जो नंबर लगते हैं उन्हें कहते हैं फैक्टर्स। तो फोर के फैक्टर्स हो गए टू टू, अगर यहाँ पे कोई और होता तो अलग फैक्टर। ठीक है, इतना क्विक कॉन्सेप्ट था। अब फटाफट देखते हैं। देखो सबसे पहले आता है थर्टी फाइव। थर्टी फाइव क्या है? क्या मल्टीपल एट का? एट का मल्टीपल मतलब एट के टेबल में आता है? नहीं आता। क्या सेवन का मल्टीपल है? तो यस, सेवन का मल्टीपल है, क्योंकि सेवन के टेबल में आता है। सेवन वन जा सेवन, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन फाइव जा थर्टी फाइव होता है ना, तो इसीलिए ये यहाँ पे मस्त सेट हो गया। अब देखते हैं फिफ्टीन, क्या फिफ्टीन एट का मल्टीपल है? क्या एट के टेबल में फिफ्टीन आता है? नहीं आता, भूल जाओ। क्या सेवेंटी, ओहो ये तो बहुत ज़्यादा हो गया जी। फैक्टर ऑफ थर्टी, क्या फैक्टर ऑफ थर्टी है? अब यहाँ ध्यान से समझना, आपके पास एक फिफ्टीन है और आपसे पूछा जा रहा है क्या फैक्टर ऑफ थर्टी, थर्टी का एक फैक्टर फिफ्टीन है, क्या थर्टी को लाने के लिए किन्हीं दो नंबर को मल्टीप्लाई करा जाए तो उसमें फिफ्टीन आता है? थर्टी के फैक्टर निकाल लेते हैं। थर्टी का सबसे पहला फैक्टर क्या होता है? वन इंटू थर्टी, तो एक वन हो गया, एक थर्टी हो गया, ये दोनों ही नहीं है। अब हम बात करते हैं टू इंटू फिफ्टीन, ये क्या है? ये भी एक फैक्टर हो गया, तो इसका मतलब फिफ्टीन एक फैक्टर है। ओए होए होए चक दे फट्टे, तो fifteen is a factor of thirty हो गया ना क्लियर। चलो सिक्सटीन की बात करें, सिक्सटीन क्या है? मल्टीपल ऑफ एट है? हाँ जी है, क्योंकि एट की टेबल में सिक्सटीन आता है, तो होए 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 बल्ले बल्ले यहाँ पे आपने जोड़ दिया। ट्वेंटी, क्या सेवेंटी का कोई फैक्टर है? ट्वेंटी हो सकता है, क्या बकवास क्वेश्चन है। फैक्टर ऑफ फिफ्टी, अब ये देखो ट्वेंटी क्या फिफ्टी का फैक्टर है? कैसे हो सकता है? क्योंकि फिफ्टी का ना टेबल में आता ना फिफ्टी मल्टीप्लाई होके आता। फैक्टर ऑफ ट्वेंटी, अब ये देखो ध्यान से, किसी भी नंबर का फैक्टर वो होता है, ये हमेशा याद रखना। जैसे अगर आपको, मैंने अभी आपको क्या बताया कि अगर फोर था, ठीक है, तो फोर को मल्टीप्लाई करने के लिए आप फैक्टर्स निकालने थे, जैसे थर्टी को निकालने थे, तो हमने पहला फैक्टर क्या लिए, वन इंटू थर्टी, तो देखो थर्टी भी आ गया ना, तो इसीलिए सेम नंबर का फैक्टर सेम नंबर भी हो जाता है। और ट्वेंटी फाइव की बात करें, twenty five is a factor of fifty, कैसे? क्योंकि फिफ्टी के फैक्टर्स क्या होते हैं, सबसे पहले तो वन इंटू फिफ्टी, उसके बाद टू इंटू ट्वेंटी फाइव, तो बस यहाँ पे ट्वेंटी फाइव भी एक फैक्टर है। तो इसी के साथ ये क्वेश्चन आपका हो गया समाप्त। था कि नहीं था? बढ़िया क्वेश्चन, इसमें आपका पूरा कॉन्सेप्ट एकदम मस्त हो गया है। ठीक है, वीडियो अच्छी लगी तो इसका वेट करो, फटाक से लाइक मारो, मिलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, मौज मस्ती करते रहिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बाय बाय।